अयोध्या के राजश्री दशरथ मेडिकल कॉलेज दर्शन नगर के केंद्रीयकृत प्रयोगशाला में अब खून की कई आधुनिक जांच आसानी से हो सकेंगी। इसके लिए सामाजिक संगठन सेवा भारती ने लगभग 30 लाख रुपए की तीन आधुनिक मशीनें दान की हैं। अयोध्या के मेडिकल कॉलेज दर्शन नगर में सेंट्रल पैथोलॉजी लैब का शुभारंभ सांसद लल्लू सिंह व राम मंदिर ट्रस्ट के सदस्य अनिल मिश्रा ने किया। सामाजिक संगठन सेवा भारती ने लगभग तीस लाख रुपए की तीन मशीनों का दान किया। अब मेडिकल कॉलेज में ढाई सौ तरह के ब्लड टेस्टिंग हो सकेगी। यही नहीं, दो से चार घंटे में रिपोर्ट भी मिल सकेगी। जिस ब्लड टेस्टिंग के लिए मरीजों को लखनऊ जाना पड़ता था, अब वह मेडिकल कॉलेज दर्शन नगर में ही हो सकेंगी। जैसे कैंसर मार्कर, इनफर्टिलिटी, विटामिन व हार्मोन की भी जांच हो सकेगी। इसके अलावा मानसिक रोग विभाग में ईसीजी मशीन का भी शुभारंभ किया गया। यह मशीनें लगभग तेईस लाख रुपए की लागत से लगाई गई हैं, जिसमें अनिद्रा व अन्य मानसिक रोगों की जांच हो सकेगी।
पैथोलॉजी की सारी मशीनें हैं। यहाँ पर मरीजों को ठीक से सुविधा उपलब्ध हो, इसके लिए यहाँ का हॉस्पिटल का प्रशासन, प्रिंसिपल साहब, सभी डॉक्टर और सेवा भारती के लोगों ने उसको डोनेट किया। यहाँ पर हम सब चाहते हैं कि सुंदर व्यवस्था हो, जैसे पूरी दुनिया से जब लोग आएँ तो यहाँ इस मेडिकल कॉलेज को देख करके जाकर उसकी चर्चा करें। सभी प्रकार की सुविधाएँ यहाँ उपलब्ध हों, इसके लिए हम सब मिल करके इसके लिए प्रयासरत हैं।
लोगों ने डोनेट किया है वो बिल्कुल ऑटोमेटिव मशीन है, फुल्ली ऑटोमेटिक, और एक बार में वो 400 सैंपल लेगी और एक घंटे में वो कंप्लीट प्रिंटेड रिपोर्ट दे देगी। उसमें कोई भी मैनुअल वर्क नहीं है। और जितनी भी ब्लड की सैंपल्स हैं अभी इवन की कैंसर तक की जो जांचें हैं, थायराइड के जितने भी प्रोफाइल्स हैं, सारी टेस्टिंग यहाँ पर होगी। एक मशीन अभी हम लोगों को और डोनेट करनी है, उसको डोनेट करने पर लगभग ये मान के चलिए कि एक दिन में जो क्षमता होगी वो चार से पाँच हज़ार लोगों की टेस्टिंग पर डे निपट जाया करेगी। जो हमारे हॉस्पिटल की क्षमता है उससे कहीं अधिक क्षमता की टेस्टिंग के लिए मशीन हम लोगों ने उपलब्ध कराई है। और स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो सेवा भारती का अपना चिंतन और चिंता रही है, उसी के अंतर्गत हम लोगों ने इस मशीन को उपलब्ध कराया है। और हम चाहते हैं कि जो हमारी राम की नगरी है, यहाँ आने वाले जो भक्त हैं उनको किसी भी तरह की स्वास्थ्य की समस्याएं।
बदायूं के राजकीय इंटर कॉलेज में युवा कल्याण और प्रादेशिक विकास दल विभाग के तत्वाधान में एक दिवसीय युवा उत्सव का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में बलसी विधायक हरीश शाक्य ने मां सरस्वती की प्रतिमा के समक्ष दीप प्रज्वलित और माल्यार्पण कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इस दौरान विधायक ने कहा कि कार्यक्रम में ग्रामीण और शहरी प्रतिभाओं को मंच प्रदान करके उनको अपनी प्रतिभा दिखाने का अवसर प्रदान किया गया। जिला युवा कल्याण अधिकारी ने मुख्य अतिथि को विभाग की तरफ से बुके और स्मृति चिन्ह प्रदान किया। प्रतियोगिता के समापन अवसर पर जिला विद्यालय निरीक्षक बदायूं ए आर कोऑपरेटिव द्वारा विजेता कलाकारों को प्रमाण पत्र व पुरस्कार वितरित किए गए। रुहेलखंड के मिनी कुंभ के नाम से प्रसिद्ध गंगा तट पर लगने वाले मेला ककोड़ा का जिलाधिकारी मनोज कुमार ने किया निरीक्षण। इस दौरान वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक डॉक्टर ओपी सिंह, मुख्य विकास अधिकारी केशव कुमार, अपर जिलाधिकारी प्रशासन विजय कुमार सिंह सहित अन्य संबंधित अधिकारियों भी मौजूद रहे। निरीक्षण अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। DM ने मेले क्षेत्र का भ्रमण किया, गंगा तट पर मुख्य घाट पर स्नान व्यवस्था का निरीक्षण किया। उन्होंने कहा कि मुख्य घाट पर प्रकाश व्यवस्था, watch tower, barricading, police force तैनात करके करने आदि व्यवस्थाओं को समय से पूर्ण जांच की जाएगी। सहारनपुर में फर्जी तरीके से बिना लाइसेंस अल्ट्रासाउंड और लिंग परीक्षण करने के मामले में पुलिस को बड़ी सफलता हासिल हुई है। पुलिस ने मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस लाइन स्थित सभागार में आयोजित प्रेस वार्ता से सहारनपुर के एसपी सिटी अभिमन्यु मांगलिक ने बताया कि थाना सदर बाजार पुलिस एवं पीसीपीएनडीटी की संयुक्त टीम द्वारा मुखबिर की सूचना पर इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया। आरोपियों के कब्जे से wireless ultrasound machine, mobile phone और उनचास हजार पाँच सौ रुपये बरामद किए गए। पूछताछ करने पर आरोपियों ने बताया गया बताया कि हम दोनों और हमारा साथी जो अलग-अलग अल्ट्रासाउंड सेंटर पर गर्भवती महिलाएं हैं जो अपना अल्ट्रासाउंड कराने आती हैं, उनकी जानकारी हमें देता है। हम तीनों मिलकर इसे वायरलेस अल्ट्रासाउंड मशीन का प्रयोग कर गर्भवती महिलाओं का भ्रूण परीक्षण कर पेट में लड़का है या लड़की की जांच कर उन्हें बताते हैं।
जी हाँ, जो सरकार का मिशन शक्ति जो चौथा पड़ाव चल रहा है उसमें एक बहुत ही अच्छी कार्रवाई एसओजी और सदर बाजार थाना पुलिस द्वारा की गई है। इसमें एक गिरोह के बारे में पता चला था जो एक पोर्टेबल अल्ट्रासाउंड मशीन लेकर और एक एप्पल का आईपैड लेकर सेक्स डिटर्मिनेशन कर रहा था, जेंडर डिटरमाइन कर रहा था और ये अलग अलग जगह जाकर प्रेग्नेंट महिलाओं से संपर्क कर कर उनका उनके बच्चे का सेक्स डिटरमाइन करता था और उनसे इसके एवज में सात से आठ हज़ार रुपये पर प्रेग्नेंट महिला लेता लिया करता था। तो इसकी सूचना पुलिस को मिली मुखबिर के द्वारा। उसके बाद एक महिला आरक्षी जो गर्भवती थी उसको हमने ऐसे डिकॉय की तरह इस्तेमाल किया। उन्होंने बहुत चतुराई से इनसे संपर्क साधते हुए, जो इसमें दो मेन अभियुक्त हैं, एक सचिन और रॉकी, दोनों जहरा गांव गंगो के रहने वाले हैं। इनसे संपर्क किया, इनको पंजाबी बाग में कमरे में बुलाया और ये जब पूरी कार्रवाई कर चुके थे, प्रक्रिया कर चुके थे, एक बार अपना जो अल्ट्रासाउंड जो ये पोर्टेबल मशीन है उसके द्वारा से डिटरमाइन करके वहाँ से पैसे लेके निकल रहे थे। तुरंत ही जो हमारी सीएमओ के द्वारा गठित मेडिकल टीम थी और हमारी सदर बाजार थाने की पुलिस ने इनको पकड़ लिया। और जब इनको पकड़ा तो इनसे पूछताछ की गई तो उन्होंने पूरी तरह से अपना कन्फेशन किया कि जो कार्य करते थे वो किस तरह कर रहे हैं। इसमें से जो एक अभियुक्त सचिन है वो 2016 में कुरुक्षेत्र जिला हरियाणा राज्य से जेल भी जा चुका है, लाडवा जेल से, लाडवा थाने से, और उसमें भी इसी पीसी जो पीएनडीटी हमारा एक्ट है उसी के अंतर्गत ही गया है। और इनके पास से एक प्रॉब मिला है, पोर्टेबल अल्ट्रासाउंड मशीन, जो इनके द्वारा बताई जा रही है, जो ऑनलाइन भी अवेलेबल रहती है और ऑनलाइन ही इनके द्वारा ये परचेज़ की गई है। और ये चाइनीज़ मॉडल है और एक जो इनको एप्पल का आईपैड है वो भी इनके द्वारा ऑनलाइन फ्लिपकार्ट से ख़रीदा गया है और उसी में एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते थे और उसी में ही उसका बेसिकली रिफ्लेक्शन आता था जो आपके पेट के अंदर है।
फिलहाल बुलेटिन में इतना ही। देश प्रदेश की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Navtej TV के साथ। नमस्कार।